जी हाँ दोस्तों, टीम इंडिया South Africa दौरे के लिए बिल्कुल तैयार है, जहाँ South Africa पहुँच भी चुकी है, तैयारियों में जुटी हुई है, क्योंकि इस बार जंग आर पार की होने वाली है। दोस्तों, उनतीस साल का रिकॉर्ड दांव पर लगा है, क्योंकि South Africa के उनके घर में हराने वाली कुछ ही टीमें हैं, उसमें भारत देश का नाम नहीं है टेस्ट सीरीज हराने के मामले में। जब जब भारतीय टीम गई है अपने किसी भी नए कप्तान के साथ, उनको मुँह की खानी पड़ी है, लेकिन विराट कोहली की अगुवाई वाली पलटन इस बार पूरी तरीके से तैयार है। देखना यह होगा कि इनकी PLAYING 11 पहले मैच में क्या होती है। तो बिना किसी देरी के आपको PLAYING 11 की जानकारी देते हैं। बाकी आपको बताएँ तो 26 दिसंबर से दोस्तों पहला मैच खेला जाना है। इसका समय अनुसार करीब दिन के 1:30 से शुरू होगा ये मुकाबला, जो आप सभी को लाइव अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलेगी। लेकिन बिना किसी ज़्यादा बातचीत के यहाँ PLAYING 11 की अनाउंसमेंट करें तो रोहित शर्मा दोस्तों इंजर्ड हो गए, जिसकी वजह से मयंक अग्रवाल उनकी जगह लेते नजर आएँगे और के एल राहुल जो ओपनिंग करने वाले थे वो तो करेंगे ही, उप कप्तान भी के एल राहुल बनते नजर आएँगे। चेतेश्वर पुजारा नंबर तीन पर खेलेंगे। नंबर चार पर दोस्तों विराट कोहली कप्तान के रूप में मौजूद हैं। वहीं अजिंक्य रहाणे के खेलने पर सस्पेंस है, क्योंकि अजिंक्य रहाणे, श्रेयस अय्यर और हनुमा विहारी तीनों मौजूद हैं यहाँ पर, लेकिन लग रहा है चांसेस ज़्यादा श्रेयस अय्यर को खिलाते नजर आए या फिर एक्सपीरियंस के साथ जाना पसंद करेंगे तो रहाणे। आप यहाँ पर कमेंट करके अपनी राय रख सकते हैं कि अजिंक्य रहाणे या श्रेयस अय्यर। बाकी नामों में शायद इतनी दिक्कत नहीं, क्योंकि ऋषभ पंत, शार्दुल ठाकुर, रवि अश्विन, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज। शार्दुल ठाकुर की जगह दोस्तों अक्षर पटेल भी हो सकते थे, लेकिन अक्षर पटेल इंजर्ड हैं और यहाँ पर जयंत यादव भी मौजूद है, लेकिन शार्दुल ठाकुर शायद बल्ले से भी कमाल दिखाएँ, इसी वजह से उनको टीम में मौका दिया जा सकता है। ईशांत शर्मा दोस्तों इतने काफ़ी कह सकते हैं एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, लेकिन अभी हाल ही में हमने देखा था न्यूजीलैंड के खिलाफ थोड़े इंजरी का शिकार हुए थे, जिसकी वजह से सेकंड टेस्ट में उन्हें बाहर बैठाया। सिराज को खिलाया तो सिराज ने ज़्यादा कमाल करके दिखाया था, तो हो सकता है कि जीत की ओर देखना चाहे तो सिराज को पहली पसंद बनाए। ईशांत और सिराज में भी अपनी कॉमेंट करके राय रख सकते हैं। छब्बीस दिसंबर से पहला मैच शुरू होना है दोस्तों। ये है आपके सामने PLAYING 11। इसमें बस कुछ ही हमें डिफरेंस देखने को मिल सकता है, बाकी सेम। और विराट कोहली तो रणनीति बदलने में माहिर है, तो कुछ भी वो कर सकते हैं मैदान पे ही। टॉस के समय सारी जानकारी आपको मिल ही जानी है। Next9sports की रिपोर्ट।